हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो, आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि आज सुबह आपके पार्टनर के मन में क्या चल रहा था आपके लिए, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा। देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं उनके मन में क्या चल रहा था आपके लिए, ठीक है। सो, चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। गाइड करें angels, universe, ancestors. Okay, guide करें एंजल्स। ओके ओके, the hermit का card, eight of wands, five of pentacles, the high priestess, seven of wands. Okay, आज सुबह सुबह उनके मन में क्या चल रहा था? सो, पहला कार्ड है हर्मिट का कार्ड एंड मैजिशियन का कार्ड है bottom of the deck. Universe, the hermit के कार्ड को क्लियरफाई करें। Okay, king of wands, seven of pentacles and मेरे पास टू ऑफ कप्स का कार्ड है। ओके, सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है हर्मिट की एनर्जी के साथ साथ, देखिए आपके पार्टनर जो है ना, मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपने अपना ध्यान इनके तरफ से हटा लिया है, आपने अपना फुल फोकस इनके ऊपर देना बंद कर दिया है, आपने दिखावा कम कर दिया है कि मैं तुम्हारे ऊपर नज़र रख रही हूँ या रख रहा हूँ या आ, मेरी फीलिंग्स है तुम्हारे लिए, मैं तुम्हारे बगैर नहीं जी सकता, नहीं जी सकती। ये सारी कुछ चीज़ें आपने बंद कर दी है, ठीक। अपने पार्टनर को दिखावा करना प्यार का, ऐसा नहीं है कि आपका प्यार झूठा है, बिल्कुल भी नहीं, लेकिन शो नहीं कर रहे हो आप। ये पर्सन उस चीज़ को नोटिस कर रहे हैं कि जो पहले आप मैसेज करते थे, सुबह का गुड मॉर्निंग, रात को गुड नाइट, या कभी कॉल कर लेते थे, कभी मैसेज कर लेते थे, लेकिन अब तो बिल्कुल भी नहीं आता है आपका कुछ नहीं, कॉल नहीं, कोई मैसेज नहीं। आपने पूरी तरीके से इनको इग्नोर कर दिया है, इस पर्सन को ऐसा लग रहा है। आपके पार्टनर का साइन हो सकता है Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn and Cancer, Scorpio, Pisces. ठीक है, यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर जब ये चीज़ें देख रहे हैं ना, ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे आपसे कि आप इनको इस तरीके से इग्नोर करेंगे, इस तरीके से बाइकआउट करेंगे। ऐसा दिख रहा है जैसे कि बहुत कुछ होना चाहिए था लेकिन हो क्यों नहीं रहा है। बहुत कुछ होना चाहिए था, बहुत कुछ देना चाहिए था, लेकिन दे क्यों नहीं रहे हो। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर अब सोच में पड़ चुके हैं कि क्या करूँ मैं, क्योंकि आपका जो ध्यान था आपके पार्टनर के ऊपर रहता था, तो ये पर्सन काफ़ी भाव खाते थे। मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं बाद में बात करता हूँ, फैमिली है, ये है वो है, बहुत सारी कुछ चीज़ें। आप हमेशा अपना प्यार इनको दिखाते रहे, ग्रेटिट्यूड शो करते रहे, लेकिन यहाँ पे इस पर्सन ने उस वक्त ध्यान नहीं दिया। अब दिख रहा है कि कहीं ये पर्सन अकेले हो गए हैं और अब इनको रियलाइज़ हो रहा है कि अब क्या करूं, उसका ध्यान तो मेरी तरफ है ही नहीं, अब क्या उससे बात करना सही रहेगा, बात करूं भी तो नॉर्मल करूं या रोमांटिक वे में करूं। आपके पार्टनर का मन काफ़ी ज़्यादा उड़ा उड़ा सा रह रहा है। आपके पार्टनर काफ़ी डीप सोच रहे हैं कि मुझे ये करना पड़ेगा, मुझे वो करना पड़ेगा, मुझे ऐसी चीज़ें करनी पड़ेंगी, मुझे वैसी चीज़ें करनी पड़ेंगी। ट्राई करना चाहते हैं ये पर्सन। पहले ये पर्सन बड़े ही शॉर्ट टर्म का सोचा करते थे कि चलो आज बात हुआ, दो चार महीने बात करेंगे, ठीक है बात करते हैं, कुछ समझ में आया तो आगे का देखेंगे। लेकिन अब ये पर्सन का ऐसा हो गया है, जब से आपने अपने आप को चेंज किया है तब से इस पर्सन को ऐसा हो गया है कि नहीं, ये चीज़ें नहीं हो सकती हैं, मैं किसी को दो चार महीने के लिए देख करके नहीं छोड़ सकता या नहीं छोड़ सकती। क्यों? क्योंकि डीप कनेक्शन हो गया है, डीपली कनेक्शन हो गया है। इस कनेक्शन में आपसे एकदम डीप कनेक्शन को ये पर्सन फील कर रहे हैं और डीपली ये पर्सन जो है ना आ, आपके तरफ जो है ना आना चाहते हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन डीपली आपके तरफ आना चाहते हैं, डीपली आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पे आपके पार्टनर के अंदर एक डीप कनेक्शन फील हो रहा है, एक डीप एनर्जी फील हो रही है। ठीक है, एट ऑफ वॉन्ड्स, Four of wands, okay, seven of swords and है मेरे पास किंग ऑफ कप्स का कार्ड। सो यहाँ पे gemini, लिब्रा, एक्वेरियस की कमी थी, सो वो भी अब आ चुका है साइन। कार्ड्स को देखें तो काफ़ी ज़्यादा हद तक क्लियर है। यहाँ पे एक तरफ ये हो रहा है कि आपके पार्टनर के अंदर क्रेविंग हो रही है, आपके पार्टनर को आपसे बात करनी है, डिस्कस करना है, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करनी है, जैसे कि शादी को लेकर, इस रिलेशनशिप के सक्सेस को लेकर के, इस रिलेशनशिप में आ रहे ऑब्स्टिकल्स को लेकर के और इस रिलेशनशिप में आ रही डाउट्स को लेकर के आपके पार्टनर को इस बारे में बात करनी है। इस पर्सन के मन में चल रहा है काफ़ी डीप लेवल पे, जब ये पर्सन सोच रहे हैं, इनके दिल दिमाग में काफ़ी कुछ चीज़ें चल रही हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि इस पर्सन को सब कुछ बेहतर दिख रहा है आपके साथ, हर एक चीज़ बेहतर दिख रही है। लाइफ में हैप्पीनेस भी आएगी और लाइफ में कोई ऐसा पर्सन भी आएगा जो कि इनको इमोशनली समझ पाएगा। आपके पार्टनर को ये लग रहा है, इनके मन में ये चल रहा है, लेकिन साथ ही साथ सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स भी है। जो भी डाउट्स हैं, आप इनके ऊपर ट्रस्ट जो नहीं कर रहे हो, अब अब जो आपने अपना मुंह मोड़ लिया है इनसे, अब आपने इनको दिखाना स्टार्ट कर दिया है कि तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं जी सकता या नहीं जी सकती, तो ये तुम्हारा भ्रम है। आपने इनको दिखाना स्टार्ट कर दिया है कि ये तुम्हारा भ्रम है, मैं अपनी लाइफ में ग्रो कर सकती हूँ, मैं अपनी लाइफ में शाइन कर सकती हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। आपने इनको दिखाना स्टार्ट कर दिया है, तो अब इनको जो है ना खलबली मच रही है, इनको शादी करनी है। अब लग रहा है कि नहीं, अब शादी कर लेना बेहतर रहेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपके बगैर तो ये पर्सन अधूरे हैं, उदास हैं, है ना। सो अब जो है आपके पार्टनर को आपका विश्वास जीतना है, आपका मन जीतना है, साथ ही साथ आपका प्यार भी चाहिए आपके पार्टनर को। अब आपके पार्टनर को प्यार की कमी महसूस हो रही है अपनी लाइफ में कि मेरे लाइफ में तो प्यार की बहुत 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 कमी है, इतनी कमी आ, कैसे हो सकती है मेरी लाइफ में। सो यस, आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, सोच विचार काफ़ी ज़्यादा कर रहे हैं और मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर कहीं ना कहीं एक जद्दोजहद में फंसे हुए ज़रूर हैं। Wow, the lovers.
and judgement. देख लो यहाँ पे कार्ड्स कितने प्यारे कार्ड्स आए हैं फाइव ऑफ पेंटिकल्स के साथ। देखो आपके पार्टनर को जब लॉस फील हुआ है ना, जब ज़िंदगी में इनको आपने किसी राह पे छोड़ दिया, किसी भी राह पे छोड़ दिया इनको, इनको रियलाइज़ करवाने के पर्पज़ से, सो यहाँ से ना अब जो है इनको रियलाइज़ हो रहा है, अब कुछ हो रहा है कि नहीं यार, नहीं यार, कुछ तो खो रहा है मेरी ज़िंदगी से, कुछ तो खो रहा है मेरी ज़िंदगी से। और इनको ये सेल्फ रियलाइजेशन हुआ है। क्यों सेल्फ रियलाइजेशन हुआ है? क्योंकि ये जो पर्सन है ना, ये किसी को मानते ज़रूर है, किसी ईश्वर को मानते हैं, कोई भी इनका जो है इष्ट देवता हो सकता है और इनके एंसेस्टर्स भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है जो जिस भी धर्म से ये पर्सन रिलेट करते हो, जिस भी धर्म को ये पर्सन मानते हो, जिस भी देवता को मानते हो, जिस भी देवी को मानते हो, उस देवी की कृपा इनके ऊपर आई है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि इस पर्सन को अपने आप रियलाइजेशन क्यों हो रहा है कि आप इनसे दूर जा रहे हो या आपके करीब इनको आना चाहिए, क्योंकि इनके ऊपर एक दिव्य शक्ति है ना आ रही है। और एक होता है ना कि हमें रियलाइज़ होने लगता है, हमें जब हम कहीं गलत राह पे जाते हैं ना तो कोई हमें पीछे से पुकारता ज़रूर है कि तुम गलत कर रहे हो, ऐसे मत करो, ठीक है। अगर कोई आपके पास जो है शक्ति है ना, तो ये आपको प्रोटेक्ट करने के लिए आपको रोकती ज़रूर है, ठीक है। आपका बनता बनता काम बिगड़ जाएगा, आपको लगेगा कि वो काम मेरे लिए अच्छा है, लेकिन वो काम अच्छा नहीं होता है आपके लिए, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे फील हो रही है आपके पार्टनर के लिए। आपके पार्टनर को भी ये रियलाइज़ हुआ है कि नहीं, मैं तो ऐसे अकेले ही रह जाऊंगा, उसका साथ खो दूंगा मैं, उसका साथ मुझे मिलेगा ही नहीं। सो फाइनल आपके जो पार्टनर है द लवर्स के एनर्जी में, जजमेंट के एनर्जी में, आपके पार्टनर आपसे द लवर्स के एनर्जी में, यानी कि ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं। देखो आपके प्यार को ये पर्सन एक्सेप्ट कर रहे हैं और इनको रियलाइज़ भी हो रहा है कि मैं उसके बगैर नहीं रह सकता, क्योंकि एक सोल कनेक्शन भी है यहाँ पे, डिवाइन कनेक्शन है, जिसको ये पर्सन शायद पहचान नहीं पा रहे थे पहले, लेकिन जैसे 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 समय में चेंज हुआ, वैसे वैसे आपके पार्टनर को सेल्फ रियलाइजेशन होता गया है, होता गया है। और ये पर्सन को रियलाइज़ कुछ ना कुछ चीज़ें जो है ना यहाँ पे करती गई है, ठीक है। जैसे कि हम ईश्वर के सामने जब भी अपना सर झुकाते हैं तो हमें कुछ ना कुछ एहसास ज़रूर होता है। हम उनसे प्रार्थना करते हैं या हम अपनी गलतियों की जो है क्षमा प्रार्थना करते हैं। सो, उस समय इस पर्सन को रियलाइज़ हुआ है कि ये पर्सन सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं, एक अच्छे इंसान को रुला रहे हैं। और ये अच्छा इंसान जो रो रहा है ना, इनको बहुत भारी पड़ेगा उसके आंसू, ठीक है। सो इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा रियलाइज़ हुआ है कि इस पर्सन ने अपनी खुशी खो दी है कहीं ना कहीं। आप इनकी खुशी हो। ये पर्सन जाने को तो किसी के साथ भी जा सकते थे, लेकिन इनका दिल नहीं मानेगा, बिल्कुल भी नहीं। The high priestess की एनर्जी क्यों है? मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन किसी tarot कार्ड रीडर से जुड़े हुए हैं या खुद ये पर्सन tarot कार्ड रीडर है। यस, मुझे ऐसा फील होता है कि इनके पास कुछ ना कुछ साइकिक एनर्जी ज़रूर है, क्योंकि यहाँ पे भी साइकिक एनर्जी की ही बात हो रही है। सो यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, इन्होंने जब डीपली सोचा है आपके बारे में, इनके मन में जो है ना डीप लेवल की एनर्जी जाती है। आप के बारे में जब ये पर्सन सोचते हैं तो डीपली सोचते हैं, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक पॉजिटिव होता है, एक नेगेटिव होता है, ठीक है। तो अगर आप इनकी लाइफ से चले गए तो क्या होगा, और अगर आप इनकी लाइफ में वापस आ गए, आप दोनों की मैरिज हो गई तो क्या होगा। ये दोनों चीज़ों को ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा डीप सोच रहे हैं। ये पर्सन के मन में बड़ा डाउट था इस रिश्ते को लेकर के, आपको लेकर के, लेकिन मैं जहाँ तक देख पा रही हूँ कि इस पर्सन ने अपना बखूबी टाइम लिया है, बहुत टाइम लिया है इस पर्सन ने। एक एक कड़ी को जोड़ना स्टार्ट किया, हर एक तरीके से जो है ना इस पर्सन ने ट्राई किया कि क्लियर हो जाऊं, क्लियर हो जाऊं। इनके मन में बहुत सारी बातें ऐसी रही हैं। हो सकता है कुछ लोग दो साल से सेपरेशन में चल रहे हों, कुछ लोग दो महीने से सेपरेशन में चल रहे हों, क्योंकि जो बातें हैं ना वो कभी क्लियर नहीं हो पा रही थी। लेकिन अब दिख रहा है ना कि आपके पार्टनर के अंदर बातें काफ़ी क्लियर हो जाएंगी, काफ़ी क्लियर हो गई हैं। ये पर्सन थर्ड पार्टी सिचुएशन में भी हो सकते हैं, बट अब थर्ड पार्टी से कहीं इस पर्सन ने अपना ध्यान भटका लिया है और अब जो है पूरा ध्यान आपके ऊपर है। थर्ड पार्टी को इन्होंने साइड कर दिया है, अब पूरा ध्यान आपके ऊपर है, पूरा ध्यान आपके ऊपर है। आपकी कॉल, मैसेज, चैट्स सब कुछ ये पर्सन चेक करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, यस, आपकी तरफ आने की चाहत, हाई लेवल की चाहत मुझे नज़र आ रही है। एकदम से हाईली इस पर्सन को आना है आपके करीब, एकदम दिख रहा है कि आना है तो आना है बस, और कुछ नहीं, बस तुम्हारी तरफ आना है, ये इस पर्सन की चाहत है।
Seven of wands, queen of cups, okay, ace of wands, ace of pentacles. एकदम एस की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि एक न्यू बिगिनिंग की एनर्जी ज़्यादा है। लेकिन सेवन ऑफ वॉन्ड्स के साथ साथ यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स देख रहे हो कितना ज़्यादा जद्दोजहद दिख रहा है। आपके पार्टनर के सामने एक चैलेंजिंग टाइम है अभी, ठीक है। अपने परिवार से लड़ना, अपने आप से लड़ना, आपके परिवार से लड़ना, आपके लिए स्टैंड लेना, बहुत हाई कंपटीशन ये पर्सन फेस कर रहे हैं, क्योंकि दोनों ही कार्ड बता रहे हैं कि इनकी ज़िंदगी में अभी हाई कंपटीशन चल रहा है, यानी कि बहुत सारे ख्याल एक एक करके एक एक करके इनके माइंड को डिस्टर्ब कर रहे हैं। काफ़ी स्ट्रेस ले रहे हैं ये पर्सन, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, गुस्सा भी बहुत आ रहा है और गुस्से को कंट्रोल भी करने की कोशिश हो रही है। इनकी अपनों से लड़ाई भी जो है ना हो रही है। इनके घर में किसी से इनकी बन नहीं रही है अभी फ़िलहाल, क्योंकि ये पर्सन फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, बहुत फ्रस्ट्रेट हो गए हैं। ये पर्सन के दिल दिमाग में बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि ये पर्सन निकाल ही नहीं पा रहे हैं अपने दिल दिमाग से। कैसे निकालेंगे ये पर्सन? बहुत सारे जो ख्याल है ना इनके दिल दिमाग में आते रहते हैं। इनके दिल दिमाग को जो कहते हैं ना कि आ, घायल कर जाना, सो वो चीज़ें करते रहते हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो पर्सन है ना काफ़ी अकेले हो गए हैं, यहाँ भी काफ़ी अकेले हैं और वहाँ भी काफ़ी अकेले हैं। सो, काफ़ी लोग इस रिलेशनशिप में इन्वॉल्व होते हुए दिख रहे हैं जो कि आपके पार्टनर को आपका नहीं होने देना चाहते हैं। बट इस पर्सन के मन में ये ज़रूर चल रहा है कि किसी को इंतज़ार करवाया है, सो वो इंतज़ार का फल तो देना होगा ना। यहाँ पे दिख रहा है कि रिलेशनशिप का बीज अब आपके पार्टनर को बोना है, रिलेशनशिप की स्टार्टिंग करनी है। थोड़ा सा डिले हुआ है लेकिन फाइनली इस पर्सन को क्लैरिटी मिली है आपको लेकर के। क्लैरिटी ये मिली है कि आप प्योर हार्ट के पर्सन हो, क्योंकि यहाँ पे किंग है और क्वीन है। सो यस, एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन और डीप कनेक्शन यहाँ पे दिख रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि दोनों एक दूसरे के लिए बने हो, दोनों की फीलिंग्स काफ़ी प्योर हैं और प्योरिटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, लव बहुत ज़्यादा है, अबंडेंस बहुत ज़्यादा है। सो, आपके पार्टनर के मन में ये चल रहा है कि किसी भी कीमत पे मुझे उसका साथ चाहिए।
ठीक है, क्योंकि आपकी कमी आपके पार्टनर को खल रही है और ये कमी हमेशा खलेगी अगर इस पर्सन ने कोई एक्शन, कोई डिसीज़न नहीं लिया तो। ठीक है, सो ओवरऑल रीडिंग में ये दिख रहा है मुझे। मैं आपके लिए कुछ मैसेजेस भी निकालूंगी आपके पार्टनर की तरफ से। सो, इसमें से कोई भी मैं पांच मैसेज जो है ना रिसीव करूंगी, कोई भी पांच मैसेज, क्योंकि आ, मुझे नहीं पता किसमें क्या है, लेकिन पांच मैसेजेस हमें निकालने हैं। ओके, सो चलिए निकालते हैं पांच मैसेजेस। सो पहला मैसेज मैं ये लूँगी, देखते हैं क्या है। सॉरी बेबी, माफ़ी मांग रहे हैं भाई, माफ़ी मांगो <laughs> माफ़ी दो इनको। ओके, रिस्पेक्ट। सो ये पर्सन आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है, ये पर्सन आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपकी फीलिंग्स की रिस्पेक्ट करते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत अच्छी बात है। चलो ये ले लेते हैं। सोलमेट हो। सो फाइनली इनको समझ में तो आ चुका है ना कि आप इनके सोलमेट हो, ठीक है। रिग्रेट, सो आपके पार्टनर को रिग्रेट भी फील हो रहा है। मैंने पहले ही बताया कि ये पर्सन अकेले हो गए हैं, काफ़ी शांत हो गए हैं, मन काफ़ी शांत हो गया है, तुम्हारे बिना मन नहीं लगता। सो यस, आपके बगैर इनका मन बिल्कुल भी नहीं लगता है। सो, यहाँ की एनर्जी के अनुसार से यही दिख रहा है मुझे। ये है आपके पार्टनर के कुछ मैसेजेस आपके लिए। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। अगर रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए। और अगर आप मुझसे पर्सनल tarot reading लेना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं, उसके लिए भी स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।